समाजबादी पार्टी के राश्ट्री अध्याप्ज अखिलिस यादव ने लोकसभा में अपना सम्भोधन करते हुए बीजेपी सरकार पर जम कर हमला बोला अखिलिस यादव ने कहा कि 4 जून 2024 का दिन देश के लिए संप्रदाइक राजनिती से आजादी का दिन था इसके अलावा उन्होंने उत्तर प्रदेश के बीजेपी सरकार पर भी हमला बोला बीजेपी पर निसाना साथते हुए उन्होंने कहा चुनाव के समय में कहा गया था 400 पार मैं समझदार जनता को फिर एक बर धनिवाद दूँगा एक शेर पढ़ते हुए अख्लेश ने कहा मैं कहना चाहता हूँ कि अवाम ने तोड़ दिया हुकूमत का गुरूर दर्बार तो लगा लेकिन गमगीव है सब दर्बार लगा लेकिन बेनूर है उत्तर प्रदेश की पीजेपी सरकार को लेकर उन्होंने कहा जहां से पीएम चुनकर आते हैं वहां की प्रदेश सरकार भी वन ट्रीलियन एकोनॉमी की बात कर रही है यूपी में अगर ये संभाव करना है तो 35 प्रतीशत की ग्रोप चाहिए मुझे नहीं लगता है कि ये संभाव हो पाएगा हंगर इंडेक्स में हम कहां खड़े हैं हैपिनेस इंडेक्स में हम कहां खड़े हैं बीजेपी पर निसाना साथते हुए उन्होंने आगे कहा पहनी बार ऐसा लग रहा है कि हारी हुई सरकार विराजमान है जनता कह रहे हैं कि सरकार चलने वाली नहीं है ये गिरने वाली सरकार है अखिलेश ने बीजेपी पर तंच कसते हुए कहा कि उपर से जुड़ा कोई तार नहीं नीचे कोई अधार नहीं अधार में है जो लटकी हुई वो तो कोई सरकार नहीं इसके साथ ही पेपर निक के मुद्धे पर भी अखले स्यादों ने मोधी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि एक बड़ी परिक्षा का भी पेपर लीक हो गया पेपर लीक हो क्यों रहा है ये सरकार पेपर निक इसलिए करा रही है क्योंकि ये रोजगार नहीं देना चाहती के जागरन काल की अनिक प्रतिनिधी यहां बैठे हैं